सो फ्रेंड्स, अगर आप लोग भी कोई प्राइवेट कम्पनी में काम करते हैं या फिर गवर्नमेंट जॉब करते हैं तो आप लोगों का रुपये भी जो है pf अकाउंट में जमा होता होगा। जब आप लोग को salary time पे नहीं आता होगा तो आप भी सोचते होंगे कि pf से हमें भी रुपये निकालना आता तो हम भी निकालते हैं। तो वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहे। आज मैं बताऊंगा कि घर बैठे अपने pf के रुपये को ऑनलाइन कैसे निकालेंगे, पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो pf के अमाउंट को निकालने के लिए सबसे पहले तो आप लोग इसके ऑफिशियल पोर्टल पे आएंगे। मैंने इस पोर्टल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन पे दे रखा है, आप क्लिक करके इस पोर्टल पे विजिट कर सकते हैं। जब आप लोग इस पोर्टल पे आ जाते हैं तो ऊपर में यहाँ पे सर्विस का एक ऑप्शन मिल जाता है, जिस पे आप लोग को क्लिक करना है। अब यहाँ पे आप लोग को बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे जो सेकंड में देख रहे हैं फॉर एम्प्लॉय का एक ऑप्शन है, इस पे क्लिक करना है। उसके बाद नीचे यहाँ पे देख सकते हैं सर्विसेज में मेंबर यूएनए ऑनलाइन सर्विसेज का एक ऑप्शन मिलता है, इस पे आप लोग को क्लिक करना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार से एक अलर्ट का पॉपअप आ जाता है, इसको ओके कर लेना है। अब आप लोग देखेंगे कि आप लोग जो है साइनिंग पेज पे रिडायरेक्ट हो जाते हैं। तो सबसे पहले आप लोग अपने यूएएन नंबर को एंटर करेंगे, यानी कि pf नंबर को यहाँ पे फिल करेंगे। आप लोगों ने जो पासवर्ड को सेट करके रखा है, यानी कि क्रिएट करके रखा है, उस पासवर्ड को यहाँ पे फिल करेंगे। जिस टाइप का कैप्चा है यहाँ पे कैप्चा को भर लेना है। Then signing वाले आइकन पे क्लिक करना है। जैसे ही साइनिंग पे क्लिक करते हैं तो आप लोग के सामने सेकंड फैक्टर ऑथेंटिकेशन का पेज खुल जाता है। अब आप लोग देखेंगे कि आपके आधार में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है, यानी कि लिंक है, उसमें एक ओटीपी सेंड किया जाता है। उस ओटीपी को यहाँ पे फिल करना है। यहाँ पे जिस टाइप का कैप्चा है कैप्चा को भरना है। Then यहाँ पे सबमिट वाले आइकन पे क्लिक करना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार से फिर से एक पॉपअप आ जाता है, तो इसको जो है लेटर पे क्लिक कर लेना है। अब आप लोग epfo में जो है साइनिंग हो जाते हैं। अब यदि आप अपने पैसे को यानी कि रुपए को जो है विथड्रॉल करना चाहते हैं, निकालना चाहते हैं, तो उसके लिए यहाँ पे जो ऊपर में देख रहे हैं ऑनलाइन सर्विसेज का एक ऑप्शन मिलता है, इस पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे कुछ इस प्रकार से जो है बहुत सारा ऑप्शन निकल के आ जाता है, जिसमें आप लोग को फर्स्ट में क्लेम का एक ऑप्शन मिल जाता है, जिस पे आप लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद Online claim वाले पेज में आप लोग रिडायरेक्ट हो जाते हैं। यहाँ पे आप लोग का सारा डेटा जो है पहले से ही फिल रहता है, यानी कि आपका नाम, date of birth, PAN number, IFSC code क्या है, ये सब जो है देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यदि आप अपने pf के रुपए को निकालना चाहते हैं तो यहाँ पे जो देख रहे हैं बैंक अकाउंट नंबर, यहाँ पे आप अपने बैंक अकाउंट नंबर को फिल करेंगे, यानी कि जिनका आईएफएससी कोड यहाँ पे पहले से दिया हुआ है वही बैंक अकाउंट नंबर को यहाँ पे फिल कर लेना है, भर लेना है। उसके बाद नीचे जो वेरीफाई वाला आइकन देख रहे हैं इस पर क्लिक करना है।
अब कुछ इस प्रकार से जो है आप लोग के सामने एक पॉपअप आ जाता है तो यहाँ पे जो एस का आइकन देख रहे हैं, इस पे क्लिक करेंगे। यस पे क्लिक करने के बाद आप लोग का अकाउंट नंबर जो है वेरीफाई हो जाता है। अब आप लोग स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आएँगे। यहाँ पर प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से आप लोग के सामने एक पेज ओपन हो जाता है, जिसमें से यहाँ पे आप देख रहे होंगे I want to apply for में क्लिक करना है। यहाँ पे बहुत सारा आप लोग को ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिसमें से pf एडवांस को आप सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद थोड़ा सा नीचे आएँगे, नीचे यहाँ पे जो है आप सिलेक्ट सर्विस में क्लिक करेंगे। आप यहाँ पे देखेंगे कि आप जो जो कंपनी में काम किए हैं वो कंपनी का नाम यहाँ पे मेंशन रहता है। तो आप जिस कंपनी से जो है pf एडवांस लेने वाले हैं उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद किस पर्पज़ के लिए जो है आप pf एडवांस ले रहे हैं उसको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आप लोग को देखने को मिल जाता है, तो आप लोग कोई एक को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। अब आप लोग pf से कितना एडवांस लेने वाले हैं, यानी कि कितना कैश विथड्रॉल करने वाले हैं, वो अमाउंट को यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद एम्प्लॉय का एड्रेस क्या है, यहाँ पे फुल एड्रेस को फिल करना है। उसके बाद स्ट्रीट में यदि आपके घर के बगल में कोई हनुमान मंदिर या फिर स्कूल वगैरह है तो यहाँ पे लिखेंगे। नेक्स्ट में यहाँ पे आप अपने स्टेट यानी कि राज्य के नेम को सेलेक्ट करेंगे। आप लोग का डिस्ट्रिक्ट क्या है, यहाँ पे जिला के नेम को सेलेक्ट करना है। साथ में आप लोग किस सिटी के अंडर में आते हैं उस सिटी के नेम को यहाँ पे भरेंगे। आप लोग का एरिया का पिन कोड क्या है, यहाँ पे पिन कोड को भर लेंगे। नेक्स्ट में यहाँ पे देख सकते हैं upload scan copy of cheque या फिर पासबुक। तो यहाँ पे जो है पहले एक सेलेक्ट करने का यानी कि चूज करने का दिया जाता था ऑप्शन। यहाँ पे चूज करके जो है आप लोग चेकबुक या फिर जो है पासबुक यहाँ पे अपलोड करते होंगे, लेकिन अभी इसको जो है हटा दिया गया है। अब आपका जो है एनपीसीआई के साथ जो भी लिंक है, यानी कि जो बैंक अकाउंट आपका एनपीसीआई डीबीटी में जो है लिंक है, उसमें ऑटोमेटिक जो है आपका कैश विथड्रॉल कर दिया जाता है, यानी कि भेज दिया जाता है। तो यहाँ पे कुछ भी अपलोड नहीं करना है। आप लोग स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आएंगे। नीचे यहाँ पे आप लोग को कंसेंट देना है। कंसेंट देने के बाद यहाँ पे जो देख रहे हैं गेट आधार ओटीपी का एक ऑप्शन मिल जाता है, जिस पे आप लोग को क्लिक करना है। अब आपके आधार में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है, लिंक है, उसमें वन टाइम पासवर्ड यानी कि ओटीपी सेंड किया जाता है। उस ओटीपी को यहाँ पे फिल कर लेना है, यानी कि भर लेना है। एंड उसके बाद validate OTP and submit claim form वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्लीज वेट का एक पॉपअप आ जाता है, तो कुछ समय तक वेट करना है, यानी कि इंतजार करना है। उसके बाद आप देखेंगे कि कुछ इस प्रकार से यहाँ पे ग्रीन कलर में लिखा हुआ आ जाता है ओटीपी हैज बीन वेरीफाई, यानी कि आपका ओटीपी वेरीफाई हो जाता है। उसके बाद देख सकते हैं e KYC updated and PF advance claim for submitted successfully.
यानी कि pf अमाउंट के लिए आप लोगों ने जो विथड्रॉल करा, यहाँ सक्सेसफुली जो है सबमिटेड हो गया है। अब आप लोग दो से तीन दिन वेट करेंगे। दो से तीन दिन में आपका pf का पैसा जो है आपके बैंक अकाउंट में भेज दिया जाएगा। अब यदि आप लोग रिसिप्ट को जो है डाउनलोड करना चाहते हैं, यानी कि आप लोगों ने जो क्लेम करा, कितना अमाउंट के लिए क्लेम करा है, उसका रिसिप्ट डाउनलोड करना चाहते हैं, तो यहाँ पे जो देख रहे हैं क्लिक here का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। अब आप देखेंगे कि आपके सामने जो है एक रिसिप्ट जनरेट हो जाता है, इसको प्रिंट करके आप अपने पास रख सकते हैं। तो I hope आज की वीडियो में आप लोग को पता चल गया होगा कि घर बैठे किस प्रकार से जो है online pf अकाउंट से पैसे को विथड्रॉल किया जाता है। वीडियो यदि आप लोग के लिए हेल्पफुल हुआ हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। अब हम लोग मिलते हैं इसी प्रकार के न्यू वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।